दुर्गापटी में ग्रामिन को रौंद कर भाग रहा था नशे में धुद्प कारचालक, ग्रामिनों ने चालक वह उसके साथियों को उंगाउं में पकर कर पीट पीट कर किया अधमरा, गले में रसी बांध कर 20 सरक पर घसिट घसिट कर पीटा, घंटों तक बनाया रखा बं गाउं में पकर लिया, ग्रामिन की पहचान दुर्गापटी गाउं के ही 65 वर्षी अभीमल महतो की रूप में हुई है, जिसका प्रात्मिक उप्चार उंगाउं के ही एक नीजी अस्पताल में कराने के बाद उसे रेफर कर दिया गया, घटना आज सुकुरवार दिन के कड बारा वजे की बताई जा रही है, जानकारी के मताविक घटना के बाद भागने के दौरान कार का अगला टायर पुड़ी तरफ फट चुका था, बावजूद छोकर मारने के बाद पकरे जाने के डर से कार को रिम पर ही चलाते हुए भगाने लगा, घटना से आक्रोसित घा गहायल के पडिजन वा ग्रामीनो ने कार का पीछा करते हुए कड़ी 3 किलोमेटर आगे चलकर उंगाउं में पीनबी साखा के निकट एने सरक पर कार का ओवर डेक कर चालक वा उसके साथियों को पकर लिया, ग्रामीनो ने कार चालक वा उसमें बैठे साथियों को जम कर पि गहायल चालक काफी देर तक सरक पर खुन से लखपत वा अधमरा पड़ा रहा, उसके बाद ग्रामीनों ने गहायल चालक वा उसके साथियों को उमगाउं से दुर्गापटी घटना अस्थल के निकट ले गए जहां उसे बंधक बनाये रखा, गहायल ग्रामीन के पुत्र राकेश कुमार ने बताया कि कार चालक वा उसमें सवार उसके तीन अन्र साथी नेपाल के जठी से सराब पी कर लोट रहे थे और दुर्गापटी गाउं में पहुचते ही सरक किनारे बाइक सवार ग्रामीन बीमल महतों को पुचल दिया, बहरहाल घटना के बाद काफी वि विरोध कर दिया, पुलिस ने बताया कि आरोपी चालक वा उसके साथियों की पहचान चल रही है, समाचार प्रेशन तक पुलिस घटना अस्तेल पर मुझूद थी और ग्रामीनों से वारता चल रही थी जठी में जठी में छुला है, जठी में छ लेता साचल रही है, सही हऊचार प्रेशन चाराज़ने चिक सामने डारी लागेने चल पी कंपृटर दिया थनल्ठी में जल्ठी है, क्या बज़े घटना ये लेग हो? गर्टना गर्डंग जरत धब स्टें गंडा परेके दो हुआ है।